अब गाइज लिखते है कोशन 4th of exercise 11.2 कोशन 4th क्या रहा है गाइज क्या रहा है गाइज क्या रहा है draw a pair of tangents to a circle of radius 5 cm which are inclined to each other at an angle of 60 degree, ठीक है, क्या रहा है कि जैसे मैं आपको पहले एक example से सिखाता हूँ, फिल मैं आपको पूरी compass से बना के दिखाऊंगा, सबसे पहले क्या र कर लोई 5 cm का circle मिना दिया है ठीक है 5 cm रेडियस का circle है उसकी बाद तरह कहा रहा है, tenence मिनाओ, कोई भी एक point आ यहां पर, कुछ भी मान लो क्यू मान लो ठीक है, यह कोई point है कि इस point से हैं, tenence मिनाओ, अब पहले questions में हम क्या करते थे, जब भी हम कोई point दिया था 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 रह तो हम इसको जोडते थे, फिर इसको बसल्ट करते थे, ठीक है, फिर यह वाले तरीके से करते थे हम tangent, पर इसमें क्या दिया हुए हमें कहा रहा है कि, जब हम यह जो tangent मनाएंगे यह यहां से यहां पर, यहां से यहां पर, तो कहा रहा है, इसका angle 60 degree दिया हो, मतलब 60 degree आए, इस इसका, बीच का यह angle है, angle of inclination होता है, जो tangent के बीच में, यह angle 60 degree है, ठीक है, तो मैंने सोचा कैसे करेंगे, तो इसको करने का तरीका सिरफ एक ही होता है, ठीक है, जब भी हमें angle दिया हो ना, Tenence के बीच के एंगल दिया हो तो करने का तरीक होता है ी सेंटर से यहां पे इसको मिलाओ तीक है यह सम लो और सेंटर से यहां पर इसको मिला दिया और आपको मैंने पहले विझा था कि MAYOR-जो होती है ė thirty दीक्क होना आती है टील के यहां से यह इंपर टैंजेंट ये यह नहीं?」 यह ने हम रहरे हैं यहां पर 62 का अगल होना चीए तुँछ % यह हैं यहां पर 60 यहन और स्मस्मों हँता है 360जरी टील टील यह तो ये 90 एए 90, 90, 90 कितना होगा, 180 ठीक है, और 180 plus 60 कितना होगा, 240 तो बाकी बचा क्या है ये, तो ये angle आगे हमारा, 20 degree, ठीक है, येवाल angle 120 degree होगा, आपको ऐसे करके देख लोगा न, ये वाला angle 1 plus angle, 2 plus angle 3, plus angle 4, इन सबको plus करके देख लो, ठीक है, तो ये हमारा 120 degree आएगा, तो जाएगा ठीक है ये मिटा देता हूं अब गाल देखते हैं कोशन कहा रहे है रॉआ प्र टेइंग टॉष एकंटिमेटर लेके एक संकल बनाओ तो मैं ने दिया तो मैं इसफ संंटिमेटर ले लगा था हूँ यह सर्क्ल मना दिया हमने ठीक है तो यह सेंटर हो गया हमारा उसके बाद क्या करना है यह सर्क्ल मना इसको यहां पर ऐसे लाइन जोड़के रेडियस दिखलो यहां पर कितने रेडियस का सर्क्ल मना है हमने 5 cm स्टाइब में आपके रिख लेता है तागी फिर हमारे को ना को खुशन करने अशानी हो ठीक है उसके बाद हमें कहा रहा है कि जो हमारा एंगल ऑफ टेंजन्ट होना वह 6th डिग्री हो तो मैंने मान लिया कोई मेरा टेंजन्ट कहीं भी होगा यहां पर यहां पर यहां पर कही तो यह से इंटर ता जैसे और यहां पर रिडेस बनाई ती और मुझे कह रहे हैं कि भार कोई पॉइंट है उससे यहां पर जो पर हम टैंजन मनाएंगे न तो यह 60 डिग्री एंगल बने इसे इंगल तब बनेगा और यह तो मेरा 90 होता ही होता है पक्का है रिडियस हमेशा टेंजन्ट से यहां पर 90 डिगरी अंगल मनाती है तो जब यह 60 है यह 90 यह ना इंटी है तो यह बागी जो बचा हुआ ना यह 120 डिगरी होगा कि है यहां वन टटेंट्ट डिगरी यहां पर बीच में वैंट़ ंखишь दिया को यहां पर सारे शी्षिक्षी रिया और अब सारे और 10ishi 2 यहां पह 01 माल लोग एके क्योंकि हमें इंगल पता नहीं है इप यह तो नंहीं आपको निकाल को दिखा दिया है ना आपको मैं सिधा मैंने उबन हम ब trail को इंगे निकाल को दाता हूं एह कि ऑना ही 90 90 NaТी अधिक पलस 90 फ्लस 60 क्योंकि हमें 60 इंतैर ओए की एन्गल 60 इंति कि या मैं कुछन में दिया हो या प्लस एक्समान लो इसको इसलिया यह थो एक्स को यह लिए तो एक्स कितना अगा एक्सको तो आजाएगा 360--smandés यह सब इदर जाना क्या तो नेकर्टी गोजे निने मानने दो इस सब को करोगे 360-240 इस इक लिए वन टूंटी वन टूंटी वन टूंटी डिग्री आ यह चानगा तो यहां पर कहीं बार 60 डिग्री अपने अब बन जागा है ठीक है तो उने में हमें बेसिकली बीच में यहां पे तो सबसे पहले मैं करता हूं यहां पर एक स्टेट लाइन कीजता हूं सबसे पहले एक स्टेट लाइन कीजता हूं ठीक है स्टेट लाइन कीजता हूं यह हमारी एक रेडियस होगी यहां से यहां तक एक हमारी एक रेडियस होगी पर मुझे बेसिकली अब यहां पर बीच में एंगल कितना चाहिए 120 डिग्री कैसे मिनाते हैं मैंने आपको सिखाव है सबसे पहली क्लास में का इंगल कैसे मिनाते हैं यह बीच में यहां पर कमपस रखी जहां पर एंगल मनाना है यहां पर और कट लगाएंगे तो इसको मिला दो इस वाले पॉइंट को इस से आगे ले जाओ यह बन गया है यहां से यहां से यहां तक होगी एक रेडियस यहां से यहां तक होगी इसको नाम ले दो यहां से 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 यहां बना दूगा तो फिर यहां से यहां से यहा यह यहां पर 90 टैरी और 90D on the the next step सबसे प्धेर यहां भी धूलान हैं वहाँ पर भी है एक काई डीट यहां बना है यहां भी बनाई है कृतनी मर्जी इंफ आपनी मर्जी को ठीक रही है का है को कि तो आप एक इस पॉइंट से ऐसे कट हैं है इस पॉइंट से इस लाइन के स्टेट में देख लिए ना जहां पॉइंट आ रहा है यहां पर अपनी अंदाजे से थोड़ा एक यहां पर एक कट ओके अब यह दो कट लगे और इन दोनों के बीच में जो कट लगांगे हैं वो 90 डिगरी अंगल होगा एक यह कट और एक यह क अब सिमिलरली यहां पर करेंगे सवर्ण यहां पर ओके यहां पर यहां पर इन दीजा ऑला तरीका कंपस कोल के एक सेंटर लिया वर एक डीड बनाई ऐसे एक D बना दी, उसके बाद, पैसे हाँ आपको एक मैं छोटा तरीका था हूँ, 90D की अंगल बनाने का, जब यह मेरे D बननी न, अब देखोँ इदर मैंने क्या किया था, इधर से ऐसे कट मारा था, फिर एक इदर से ऐसे कट मारा था, फिर इन दोनों के बीच में से ऐसे क एक कट और एक ऐसे इदा इसा इसी यह बना लिया है को एक इस पॉइंट से यह वाले पॉइंट से कमपस यहां पर रखी उड़िक इस पॉइंट से मुसल रहा है कर दो एक इस वाले पॉइंट अमाला कट जो घांड ते इस इस वाले पोईंट से तो इस वाले पोईंट से दोकंट मंवारा बस इन दोनों को मिला दो इवी मारा 90 डिग्री का अंगल मनता है यह फोड़ा शॉट तरीका ओके इसको मिला दो और इसको भी आगे कर दो वस हुशन मारा खतम विए एंगल वार अपने ही 60 डिग्री अंगल आएगा क्यों कि हमने ये भी 90 बना दिया ये भी 90 बना दिया और ये 120 बना दिया तो बागी क्या बचा ये अपने आपी 60 डिग्री और इसकोशन को करता है तुछ होगा जब यह 60 डिग्री होगा तो अपने हाप यह 60 डिग्री जा जा जाएगा ओके वाज यह ऐसी करने का तरीका और किसी तरह कोई तरीका नहीं इसको कोशन को करने का ठीक है अब हम लिख देंगे steps of construction steps of construction में क्या करना है जैसे जैसे हमने यह figure बनागी है वैसे वैसे लिखते जाओ steps of construction steps of construction का first point क्या है सबसे बहले हमने question में क्या किया था सबसे बहले हमने बड़ा वाला circle बनाया था radius 5 cm लेकर तो draw a circle of radius 5 cm okay first point हो गया हमारा circle बनाने के बाद हमने क्या किया था फिर हमने यह पीज में 120 अंगल सबसे बनाई पर यहां फिर अपर यह पर अंगल लगा यहां इतना कुछ नहीं रिखना हुता सब्सक्राइब just सबीट सब्सक्राइब यह जोड़ दिया यहां और उपरอपर से लिखना होता है पूरा अंदर से लिखना हमिए अंगल सब्सक्राइं then make an angle 120 degree का एंगल बनाया at 0.0 बस यह लिखना वो जुरूरी है कि हमने ओ पॉइंट पे बनाया कि कोई और पॉइंट पे नहीं बनाया at 0.0 या लिख दो at center ठीक है at 0.0 या at center यह की बात है फिर थर्ड पॉइंट में हमने क्या किया थर्ड पॉइंट में हमने यहां फिर continuity का अंगल बनाने के बाद उसके बात क्या किया था यह ओ से m को यहां पर जोड़ यहां पर इंद पाननाس अगल हमने इसको यहां से जोड़ जियता तो youtube of 2m, ओको m से यहां पे जोड दिया था हमने, फिर हमने यहां इस पे और इस पे 90 डिगरी का एंगल बढ़ाया, then draw, then draw, angle 90 डिगरी, add point, किस-किस पोइंट पर बना या था, हमने m पे और p पे, add point m and p, then draw angle 90 डिगरी, add point m and p, p पे और m पे हमने 90 डिगरी का एंगल होना है, ठीक है, फिर fourth में हमने क्या किया था, हमने इसको यहां से जोड दिया, इसको यहां से जोड दिया, इसको इस point को कुछ भी माल लो, इसको माल लो, q माल लो, ठीक है, और कुछ q हमने लिया तो नहीं होगा, बस ठीक है, m को q से जोड दिया, then join m to q and p to q, p to q, ठीक है, फिर then, fifth मे हम यह भी लिगरीखेज दिखेंगे अंगल 60 डिटी डिग्रीट फिल सिर्टमोंट पर Sea numa अंगे फिलिद डिपर दीघ्स उसके बाद Beijing लिग्री टिर्यट मो चुबर टाना प्सक्ग जूआब करने लाव डिर शो कंड गहाते यह बाद से तो यूद वाद एंगल 60 degree at point q पे ठीक है point q पे हमने 60 एंगल बना है फिर 6 पे लिखेंगे लिखेंगे then we have obtained hence tangents from point from point q are obtained ठीक है 5 6 7 step की बसकांस्टक्शन लिखा करो और अपने आप खुद बना के लिखा करो तो बस सब्सक्शन भी हमारी होगी that's it